Traversed का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Traversed का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे Traverse किया गया हो या जो Traverse किया जा चुका हो उसे हम Traversed कह सकते हैं। इसके अलावा Traversed जो है वो Traverse का पास्ट टेंस और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि Traverse की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Traversed. और Traverse का अर्थ होता है खंडन करना, काटना, घूमना, फिरना, लांघना, पार करना, तय करना, इनकार करना, फैला होना, आर पार रखना, पर्वत पर तिरछे चढ़ना या सकी पर तिरछा जाना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अकेले ही रेगिस्तान पार किया तो आप कहेंगे he traversed the desert alone. He traversed the desert alone. या अगर आप ये कहना चाहें कि समिति ने उसके प्रस्ताव का खंडन किया तो आप कहेंगे the committee traversed his proposal. The committee traversed his proposal.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।